आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question में दिया हुआ the equation whose roots are p times the roots of a cubic equation, ठीक है, is an equation with integral coefficients. Then अपने को बताना है पी की वैल्यू क्या होगी। मतलब एक हमारे पास यहाँ पे एक मान लेते हैं a x cube plus b x square plus c x plus d equal to zero, एक क्यूबिक इक्वेशन है, ठीक है। उसके जो रूट्स हैं वो अल्फा डैश, बीटा डैश और गामा डैश है, ठीक है। और जो ये वाली जो गिवन इक्वेशन है इसके रूट्स अल्फा बीटा गामा मानते हैं हम, ठीक है। Minus seventeen by eighteen x plus one by one zero eight, इसके रूट अल्फा बीटा और गामा मानो। तो यहाँ पे इन्होंने बोला है कि जो रिलेशन क्या है दोनों में, कि इसके जो रूट्स हैं इस वाले के alpha dash beta dash gamma are p times the root of alpha beta gamma, यानी अल्फा डैश की जो वैल्यू है p times of alpha, beta dash है जो पी टाइम्स ऑफ बीटा, और जो गामा डैश है वो पी टाइम्स ऑफ गामा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो इस इक्वेशन में अगर अल्फा डैश पुट करूँ तो ए इंटू अल्फा डैश का cube plus b into alpha dash का square plus c into alpha dash plus d equal to zero ये आ जाता है। यानी ए इंटू अल्फा डैश की जगह क्या रख सकता हूँ मैं, p cube alpha cube plus b p square alpha square plus c p plus d equal to zero, ठीक है। अब मेरे को ये तो मैं इक्वेशन वन नाम दे देता हूँ, इसमें भी अगर अल्फा पुट करूँगा तो यहाँ पे देखिए ये क्या आ जाएगी, क्योंकि ये भी तो अल्फा को सेटिस्फाई करेगी। ये आएगा alpha cube minus five by two alpha square minus seventeen by eighteen alpha plus one by one zero eight equal to zero, ठीक है। ये मैं इक्वेशन नंबर टू मान देता हूँ, ठीक है। अब ये देखिए यहाँ पे तो ये अल्फा क्यूब है, तो मेरे को अल्फा क्यूब बनाने के लिए इक्वेशन वन को थोड़ा मॉडिफाई करना पड़ेगा। तो यानी मैं अगर ए इंटू पी क्यू से मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये बनेगा क्या, ये अल्फा क्यूब बन गया, ये बी अपॉन ए पी बन गया, b upon A P into alpha square plus ये बन गया c upon A P square into क्या बन गया अल्फा, ठीक है। यहाँ पे अल्फा था तो सी पी, सी पी में ए पी क्यू से डिवाइड किया तो c upon A P square alpha plus d upon A P Q equal to zero बना। अब देखिए दोनों एक सिमिलर इक्वेशन बन गई, एक ही इक्वेशन बन गई, ठीक है। इसका मतलब जो माइनस फाइव बाई टू है वो तो मेरा आ गया बी अपॉन ए पी, और जो माइनस सेवनटीन अपॉन एट्टीन है ये आ गया c upon A P square, और जो one by one zero eight है आ गया d upon A P Q, ठीक है। तो यानी जो बी की वैल्यू आ गई ये आ गई minus five by two A P जो सी की वैल्यू आई minus seventeen upon eighteen A P square और डी की जो value I A P cube upon one zero eight. ठीक है, सारी इक्वेशन अगर इस क्यूबिक में डालता हूँ तो a x cube minus five by two a p x square, ठीक है, प्लस सी एक्स यानी minus seventeen by eighteen a p square into x plus a p cube upon one zero eight equal to zero. तो हेंस मेरे पास ये क्या बन गया, ए तो मैं बाहर ले लेता हूँ क्योंकि ए तो जीरो हो ही नहीं सकता, यही तो कंडीशन होती है यहाँ पे क्यूबिक में कि ए can not be zero. ठीक है, तो ये मेरे पास सिंपली बचा क्या, minus five by two p x square minus seventeen upon eighteen p square x plus p cube upon one zero eight equal to zero. अब इसके जो कोफिशिएंट्स हैं ये क्या होने चाहिए, इंटीग्रल कोफिशिएंट्स हैं। ठीक है, तो अपने को पी की वैल्यू क्या होगी, ठीक है, ये तो ऑलरेडी इसका कोफिशिएंट तो इंटीजर है, जो माइनस के फाइव बाई टू पी ये इंटीजर होना चाहिए, माइनस के seventeen by eighteen p square ये इंटीजर होना चाहिए, और जो p cube upon one zero eight है ये भी इंटीजर होना चाहिए। ठीक है, तो सबसे पहले ये अगर कंडीशन की बात करूँ तो इसमें पी अपॉन टू है, टू, तो ठीक है, तो पी तो टू का फैक्टर होना चाहिए। ठीक है, यहाँ पे तो पी टू एन टाइम्स होना चाहिए। ठीक है, n belongs to natural number मान लेता हूँ, तो पी तो मेरा क्या होना चाहिए, टू एन टाइम्स हो गया। ठीक है, यहाँ से क्या हुआ, अब जो एटीन आ गया तो यहाँ पे पी का स्क्वायर करूँगा तो ये तो आएगा टू इंटू टू फोर आ गया। ठीक है, निकल एटीन है नीचे, तो एटीन का मतलब क्या हुआ, नाइन इंटू टू, तो एक नाइन भी बचता है, तो एक मतलब थ्री इंटू थ्री भी होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ से तो एटलीस्ट पी की वैल्यू टू होनी चाहिए कंक्लूड करके ने आई। यहाँ से एटलीस्ट पी की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, सिक्स, क्योंकि तभी तो थर्टी सिक्स कटेगा एटीन से। अब यहाँ पे जाते हैं, नीचे क्या है one zero eight, one zero eight मतलब six into six into three. ठीक है, तो ऊपर तो पी की वैल्यू थ्री टाइम्स रिपीट होगी, अगर पी की वैल्यू मिनिमम सिक्स डालता हूँ तो six into six into six, ठीक है, तो यानी ये तो आराम से कैंसिल आउट हो जाएगा, two zero two one six से ये कैंसिल आउट हो जाएगा one zero eight two times. ठीक है, तो तो इंटीजर दे देगा, तो हेंस यहाँ से कंक्लूड करने पे मिनिमम वैल्यू ऑफ पी क्या आई, ये आया सिक्स, जिसके लिए ये क्या दे रहा होगा, इंटीजर आ रहा होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।